अब हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कई अनुप्रयोग देखते हैं। सबसे पहले पूर्ण परावर्तक प्रिज्म के रूप में। पूर्ण परावर्तक प्रिज्म एक्चुअली एक राइट एंगल्ड आइसोस्केलस प्रिज्म होता है, मतलब इसमें एक कोण 90 डिग्री का और इसकी दो भुजाएँ बराबर होती हैं। मतलब दो भुजाएँ बराबर होंगी, मतलब बाकी दोनों कोण भी बराबर होंगे, यानी कि इसमें से एक कोण 90 डिग्री का होगा और बाकी दोनों कोण 45-45 डिग्री के होते हैं। अब इस इस प्रिज्म को हम अलग-अलग तरीके से प्रकाश के मोड़ने में उपयोग करते हैं। सबसे पहले हम देखें कि जो प्रिज्म है वो कांच का बना होता है और इस प्रिज्म के कांच का अपवर्तनांक म्यू बराबर हम 1.5 लेते हैं। जो कांच और वायु के पेयर के लिए, यानी कि कांच का जो अपवर्तनांक होता है निरपेक्ष, वो 1.5 होता है। अब इसका अपवर्तनांक 1.5 है तो इसके अनुसार आ, हम देखते हैं साइन आईसी बराबर होता है वन अपॉन म्यू। तो यहाँ से आईसी का मान यानी कि क्रांतिक कोण का मान कांच के लिए 41.8 डिग्री का होता है। और जब प्रकाश की किरण प्रिज्म में इस कोण से यानी कि 41.8 डिग्री से अधिक आपतन कोण पर जब आपतित होती है तो प्रिज्म के अंदर इनका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है, यानी कि प्रकाश की दिशा मुड़ जाती है। अब इसी गुण को उपयोग करके हम प्रकाश को अलग-अलग कोणों में मोड़ने के लिए इस पूर्ण परावर्तक प्रिज्म का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले प्रकाश को 90 डिग्री में मोड़ने के लिए, इसके लिए हम आ, प्रकाश को उस फलक पर आपतित करते हैं जो कि दोनों आ, उन दो फलकों के बीच में आपतित करते हैं जिसके बीच में 90 डिग्री का कोण बन रहा हो, और ये भी आपतन कोण का मान इस 41.8 डिग्री से अधिक होना चाहिए। इस स्थिति में जब प्रकाश इस प्रिज्म में एंटर करेगी तो यहाँ पर वो 90 डिग्री के कोण से बाहर की ओर निकल जाएगी। इस प्रकार इस प्रिज्म के अंदर गुजरने के बाद जब कोण बाहर निकलते हैं तो उनमें 90 डिग्री का अंतर आ जाता है। जब प्रकाश की किरण 90 डिग्री के कोण से मुड़ती है तो इस कंडीशन में इस प्रकार के प्रिज्म का उपयोग किया जाता है पेरिस्कोप बनाने में, जहां पर हम मिरर के स्थान पर इस प्रकार के प्रिज्म का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम पेरिस्कोप के दूसरी ओर आसानी से देख सकें। वैसे ही हम प्रकाश की किरण को 180 डिग्री में मोड़ने के लिए भी इस प्रिज्म का इस्तेमाल करते हैं, पर इस समय जो प्रकाश की किरण है उसको प्रिज्म के उस फलक पर आपतित करना पड़ता है जो 90 डिग्री कोण के अपोजिट में है।
इस प्रकार हम प्रिज्म को रखेंगे और जब प्रकाश की किरण इस प्रिज्म के फलक पर आपतित होगी, कितने कोण से? 41.8 डिग्री के अधिक कोण से। तो यहाँ पर हम लोगों ने इसको 90 डिग्री के कोण से अंदर डाला है यहाँ पर इस फलक पर। तो यहाँ दूसरे फलक पर जहाँ पर प्रकाश किरण पड़ेगी वहाँ से ये 90 डिग्री के कोण से बेंड हो जाएगी, फिर दूसरे फलक पर पड़ेगी और वही 90 डिग्री के कोण से बेंड होगी और बाहर निकलेगी। पर यहाँ पर जो किरण बाहर निकल रही है, आप देख सकते हो, जो किरण ऊपर थी वो नीचे आ गई है और जो नीचे थी वो ऊपर आ गई है। इसका मतलब जो प्रतिबिंब बनेगा वो उल्टा बनेगा। तो इस स्थिति में प्रिज्म का इस्तेमाल किया जाता है बाइनोक्यूलर बनाने में। अब नेक्स्ट में हम प्रकाश की किरणों को प्रिज्म से ऐसे गुजारेंगे कि जो उल्टा प्रतिबिंब है वो सीधा हो जाए, और इस प्रकार के प्रिज्म को हम इरेक्टिंग प्रिज्म के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर उल्टा प्रतिबिंब सीधा हो जाता है। यहाँ पर हम प्रकाश की किरणों को उन्हीं फलक पर आपतित करेंगे जिनके बीच में 90 डिग्री का कोण बन रहा है। अब ये प्रकाश की किरण इस प्रिज्म के अंदर गई, यहाँ पर ये, अ, अपवर्तन हुआ प्रकाश की किरणों का, और यहाँ पर फलक पे हम देख रहे हैं तो यहाँ पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना होगी और प्रिज्म फिर दूसरे फलक से टकराते हुए प्रिज्म से बाहर निकल जाएगी। तो हम देख सकते हैं जो किरण ऊपर की ओर थी वो यहाँ पर, अ, नीचे की ओर आ गई है, और जो किरण नीचे की ओर आपतित थी, नीचे पर आपतित थी, वो जब निर्गत हो रही है तो वो ऊपर की ओर आ रही है। तो यहाँ पर भी जो, अ, प्रतिबिंब बनेगा वो बिल्कुल उल्टा बनेगा, डायरेक्शन तो सेम होगी। मतलब, अ, ए प्रिज्म के एक फलक में हमने किरण को आपतित किया और दूसरे फलक पे हमको प्रतिबिंब प्राप्त होगा, पर ये प्रतिबिंब उल्टा प्राप्त होगा। तो इस प्रकार के प्रिज्म का उपयोग किया जाता है प्रोजेक्शन लालटेन बनाने में। पूर्ण आंतरिक परावर्तन का एक और अनुप्रयोग है जिसे हम प्रकाशिक तंतु के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर वास्तव में एक ऐसे, अ, वायर्स होते हैं या फाइबर्स होते हैं जिसकी सहायता से हम सिग्नल को दूर तक भेज सकते हैं। यहाँ पे प्रकाश सिग्नल काफ़ी दूर तक भेजा जा सकता है, चाहे वो, अ, वायर टेढ़ा मेढ़ा हो या सीधा हो। हम ये जानते हैं कि प्रकाश सिग्नल सरल रास्ते में गमन करती है। अगर ज-, हम एक पाइप लें और एक टॉर्च लगाएं तो हम देखते हैं कि अगर पाइप सीधी होगी तो टॉर्च की किरणें पाइप के दूसरी ओर तक नजर आएंगी, लेकिन यदि पाइप मुड़ गया और कई बार मुड़ा होगा तब हम देखते हैं कि प्रकाश की किरण पाइप के दूसरी ओर से दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि प्रकाश सरल रेखा में गमन करती है। लेकिन हम ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करके प्रकाश की किरणों को दूर तक भेज सकते हैं, चाहे रास्ता टेढ़ा मेढ़ा क्यों ना हो। अब हम देखते हैं कि प्रकाशिक तंतुओं को बनाया कैसे जाता है। प्रकाशिक तंतु में मुख्यतः तीन भाग होते हैं। एक होता है क्रोड, क्लैडिंग और सुरक्षात्मक जैकेट। जो क्रोड होता है वो प्लास्टिक, सिलिका या फिर कांच का बना होता है, चाहे वो किसी भी शेप का हो। कभी-कभी ये वायर के रूप में होता है, कभी सीधा होता है, कभी टेढ़ा मेढ़ा भी हो सकता है। इसका अपवर्तनांक 1.5 होता है, जिसके ऊपर एक परत चढ़ाई जाती है कांच या प्लास्टिक की, जिसको हम क्लैडिंग के नाम से जानते हैं। और इसका अपवर्तनांक इस क्रोड के अपवर्तनांक से कम होता है, लगभग 1.48। इसका मतलब जो क्रोड का अपवर्तनांक है वो अधिक होता है और क्लैडिंग का अपवर्तनांक कम होता है। और एक क्रोड और क्लैडिंग को सुरक्षा देने के लिए एक विद्युत रोधी पदार्थ की कवर बनाई जाती है, जिसको हम लोग सुरक्षात्मक जैकेट यानी कि प्रोटेक्टिव जैकेट के नाम से जानते हैं। ये विद्युत रोधी पदार्थ की बनी हुई सुरक्षात्मक जैकेट इस क्रोड और क्लैडिंग को सुरक्षा देने के लिए बनाई जाती है। जब प्रकाश की सिग्नल अल्प कोण से इस ऑप्टिकल फाइबर के अंदर प्रवेश करती है, तो चूंकि अंदर के क्रोड का अपवर्तनांक अधिक है और बाहर क्लैडिंग का अपवर्तनांक कम है, तो प्रकाश की किरण जब इस कांच की सतह पर पड़ती है, इस अंतरापृष्ठ पर पड़ती है, तो सघन से विरल माध्यम में प्रवेश कर रही होती है और सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करे और इसका आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक हो, तो यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना हो जाती है। इस प्रकार ये प्रकाश की किरण टकराकर वापस क्रोड के अंदर ही आ जाती है। फिर क्रोड के दूसरे हिस्से में जहां ये प्रकाश की किरण टकरा रही है, वहां पर फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना होगी, क्योंकि स्थिति तो सेम है। यहाँ पर भी क्रोड का अपवर्तनांक अधिक है क्लैडिंग की तुलना में। फिर दोबारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा और इस प्रकार ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना लगातार चलती रहेगी जब तक प्रकाश की किरण इस प्रकाशिक तंतु से बाहर ना निकल जाए। क्लैडिंग प्रकाश ऊर्जा को एब्जॉर्ब नहीं करता, इसलिए जो प्रकाश ऊर्जा हमने दी है वो पूरी की पूरी इस पाइप से, इस ऑप्टिकल फाइबर से बाहर निकलती है, जिससे कि जो सिग्नल है वो सुरक्षित रहता है। इस प्रकार इस प्रकाशिक तंतु की सहायता से प्रकाश सिग्नल को काफ़ी दूर तक भेजा जा सकता है बिना किसी रुकावट के, बिना किसी लॉस के। इस प्रकाशिक तंतु का उपयोग हम अलग-अलग क्षेत्रों में करते हैं, जैसे कि टेलीकम्युनिकेशन यानी कि दूर, दूर संचार में। दूर संचार में हम सिग्नल को भेजने के लिए प्रकाशिक तंतु का इस्तेमाल करते हैं, ताकि ये सिग्नल काफ़ी दूर तक बिना किसी इंटरप्शन के, बिना किसी रुकावट के जा सके और जो सिग्नल हमने भेजा है वो सिग्नल हमको वैसे का वैसा प्राप्त हो सके। इस प्रकाशिक तंतु से सिग्नल भेजने का एक फ़ायदा और है कि इसमें हम लोग दो चार प्रकाश सिग्नल को एक साथ भेज सकते हैं। ये आपस में मिलते नहीं हैं, इसे अलग-अलग आपतन कोण से अंदर डाला जाता है प्रकाशिक तंतु के, और उसी प्रकार इसमें पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना होती है और ये बाहर दो चार सिग्नल एक साथ हम प्राप्त कर सकते हैं एक ही तार में। जबकि हम विद्युत सिग्नल भेजते हैं तो एक बार में एक ही सिग्नल उस तार की सहायता से भेजा जा सकता है। विद्युत सिग्नल को भी ऑप्टिकल फाइबर की सहायता से भेजा जा सकता है, पर इसके लिए हम उपयोग करते हैं ट्रांसड्यूसर का। ट्रांसड्यूसर एक ऐसा उपकरण है जो प्रकाश सिग्नल, जो विद्युत सिग्नल को प्रकाश सिग्नल में कन्वर्ट करता है। विद्युत सिग्नल को प्रकाश सिग्नल में कन्वर्ट करके ऑप्टिकल फाइबर की सहायता से इस सिग्नल को भी दूरस्थ स्थान तक भेजा जा सकता है। इस प्रकाशिक तंतु का उपयोग मेडिकल फील्ड में भी किया जाता है। हमने देखा है कि जब पेट संबंधी या अंदरूनी कोई समस्या होती है तो डॉक्टर एंडोस्कोपी को सजेस्ट करते हैं। उसमें क्या होता है, एक वायर होती है जिसको मुंह के जरिए अंदर अपनी आंतों में, पेटों में डाला जाता है और वहाँ से पूरे इमेजेस वो इकट्ठा करता है, क्योंकि उसमें एक कैमरा लगा होता है जो कि वहाँ की फ़ोटोज़ टीवी स्क्रीन पर या डॉक्टर के लैपटॉप स्क्रीन पर फोकस करता है, दिखाता है। तो जो पेट से आने वाली किरणें हैं उस कैमरे से होती हुई उस स्क्रीन पर कैसे नज़र आती है? वो इसलिए क्योंकि जो ऑप्टिकल फाइबर है वहाँ पर वो कितना भी मुड़ जाए गले के अंदर, जो हमारी गले की नली, मतलब ये ओसोफेगस होती है, नली होती है, वहाँ कितना भी मुड़ जाए, अगर ऐसे ही कोई सिग्नल होता तो मुड़ने के कारण वो बाहर नहीं आ पाता। लेकिन यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर यानी कि प्रकाशिक तंतु तंतुओं का उपयोग करते हैं जिससे कि बाहर तक वो किरणें एज it is आती हैं जो कि पेट के अंदर दिखाई दे रही हैं। इस प्रकार अंदर होने वाली किसी भी बीमारी का आसानी से पता लगाया जा सकता है। इस प्रकाशिक तंतु का इस्तेमाल प्रतिबिंबों को दूरस्थ स्थान तक भेजने के लिए भी किया जाता है। इस प्रकाशिक तंतु का इस्तेमाल सजावट के लिए भी किया जाता है। आपने इस प्रकार के लैंप देखे होंगे जो कि खूबसूरत गुच्छेदार फूल के रूप में दिखाई देते हैं। जब पहले मैं भी इन लैंप्स को देखती थी तो मैं सोचती थी कि हर तार के लास्ट में छोटे-छोटे बल्ब लगे होंगे कि जो जलता होगा। लेकिन जब मैंने इस लैंप को करीब करीब से देखा तो इसके कॉर्नर में, साइड में, इसके एंड में कोई भी बल्ब नहीं होता। तो यहाँ पर रोशनी कैसे आती है? जब मेरे घर में ये बल्ब टूट गया था, ये लैंप टूट गया था, तब मैंने इसके देखा कि इसके केंद्र में बस एक बल्ब रहता है जो जलता है और जो रंग भी बदलता है, लेकिन ये कॉर्नर तक के लाइट्स कैसे वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं? तो वास्तव में जो वायर्स दिख रही हैं इस लैंप में, ये वायर साधारण नहीं है बल्कि ये ऑप्टिकल फाइबर हैं। और जो नीचे का प्रकाश जल रहा है इस लैंप के केंद्र में, वो प्रकाश कॉर्नर तक आसानी से पहुंच जा रहा है और हमको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि हर वायर के कॉर्नर में एक-एक बल्ब हो। तो इस प्रकार ऑप्टिकल फाइबर्स के कई उपयोग हमने देखे।
अब हम इस पाठ से जुड़े कुछ आंकिक प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न पहला, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घूर्णन करने के लिए 24 घंटे लेती है। सूर्य के सापेक्ष पृथ्वी से देखे जाने पर एक डिग्री विस्थापन होने में कितना समय लगता है? हम जानते हैं एक घूर्णन करने में पृथ्वी 360 डिग्री के कोण से घूम जाती है, यानी कि 360 डिग्री के कोण से घूमने में लगने वाला समय 24 घंटे होगा। तो एक डिग्री के कोण से घूमने में लगने वाला समय होगा 24 अपॉन 360 डिग्री। 24 को यदि हम मिनट 24 घंटे को यदि हम मिनट में चेंज करें तो हमें मिलेगा 24 इंटू सिक्सटी अपॉन थ्री क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट्स होते हैं। यहाँ पर हल करने पर 60 से 360 छह बार जाएगा और 24 को 6 से काटने पर हमें 4 मिलेगा, यानी कि एक डिग्री घूमने में लगने वाला समय चार मिनट का होगा। दूसरा प्रश्न, उस माध्यम में प्रकाश की चाल ज्ञात कीजिए जिसका क्रांति कोण 45 डिग्री है। इस प्रश्न में दिया गया है क्रांति कोण यानी कि आईसी बराबर 45 डिग्री। नहीं, हम जानते हैं साइन आईसी बराबर होता है वन अपॉन म्यू और म्यू का मान होता है सी अपॉन we. तो हम इस फॉर्मूले में लिख सकते हैं साइन आईसी बराबर we upon C, जहां पर सी निर्वात या वायु में प्रकाश का वेग होता है और v माध्यम में प्रकाश का वेग होता है। वायु या निर्वात में प्रकाश का वेग यानी कि c बराबर three into ten to the power eight metre प्रति सेकंड होता है। यह मान सूत्र में रखने पर हमें मिलेगा v बराबर c into sine I C. C का मान रखने पर three into ten to the power eight into sine forty five. हम जानते हैं साइन फोर्टी फाइव का मान होता है वन अपॉन रूट टू और ये मान इस समीकरण में रखने पर three into ten to the power eight into one upon root two, one upon root two का मान होता है वन पॉइंट फोर वन फोर। अब इसे सरल करने पर माध्यम में प्रकाश का चाल प्राप्त होगा 2.1 point one into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड।
प्रश्न तीसरा, किसी एक वर्णी प्रकाश का दिए गए पारदर्शी माध्यम में वेग 2.225 into ten to the power eight metre प्रति सेकंड है। क्रांतिक कोण का मान ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न में दिया गया है, माध्यम में प्रकाश का वेग v बराबर 2.225 into ten to the power eight metre प्रति सेकंड और c बराबर हम जानते हैं निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल होती है 3 into ten to power eight metre प्रति सेकंड। सूत्र अनुसार म्यू बराबर c upon we, c का मान लिखेंगे 3 इंटू टेन पावर एट और v का मान होगा 2.225 into ten to power eight. यहाँ से ten to the power eight cancel हो जाएगा और इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा 1.35। अब म्यू बराबर वन अपॉन साइन आई सी होता है, तो साइन आई सी बराबर होगा वन अपॉन म्यू बराबर one upon one point three five. इसे हल करने पर हमें मिलेगा 0.7407। अब हम साइन का टेबल देखेंगे। साइन के टेबल पे 0.740 का मान 47.8 डिग्री में प्राप्त होता है। इस प्रकार आईसी बराबर होगा 47.8 डिग्री।